आप एक बिजनेसमैन हैं और आप एक Tally का सॉफ्टवेयर न्यू बाय करने वाले हैं, तो इसके लिए आपको कौन सा Tally का वर्जन या सॉफ्टवेयर बाय करना चाहिए, आज के इस वीडियो में हम काफी डिटेल में बात करेंगे। यहाँ पे मैं आपको एक अपडेट देता हूं कि अगर आप एक student हैं और प्रैक्टिस के लिए Tally का सॉफ्टवेयर लेना चाह रहे हैं तो किस तरह से आपको लेना चाहिए, ये भी हम इस वीडियो के लास्ट में आपको बताएंगे। सबसे पहले इस बिजनेसमैन के इशू को क्लियर करते हैं, तो मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। अगर आप Tally Software लेना चाह रहे हो और आपके माइंड में है कि आपको ईआरपी लेना चाहिए या प्राइम लेना चाहिए, 4.0 लेना चाहिए, तो मैं आपको क्लियर कर दूं, Tally कंपनी सॉफ्टवेयर सेल करती ही नहीं है, यानी Tally कंपनी सॉफ्टवेयर बेचती ही नहीं है, Tally कंपनी लाइसेंस सेल करती है। तो आप Tally का लाइसेंस लेंगे, उस लाइसेंस के बिहाफ पे आप Tally के सभी सॉफ्टवेयर चला सकते हैं, जैसे ईआरपी हुआ, प्राइम हुआ, 4.0 हुआ, या फिर जो नए आने वाले जो सॉफ्टवेयर्स हैं वो भी आप चला सकते हैं। तो ये आपको क्लियर हो गया कि आपको लाइसेंस बाय करना है। अब ध्यान से सुनिएगा, Tally में जो लाइसेंस होते हैं वो दो कैटेगरी के आते हैं। फर्स्ट है रेंटल, दूसरा है परपेचुअल। जो रेंटल सॉफ्टवेयर है वो एक तरीके से किराए पे है, आप मंथली या क्वार्टरली Tally Software को किराया पे करेंगे और Tally आपको अपने सॉफ्टवेयर चलाने की यानी लाइसेंस चलाने की परमिशन देगा। दूसरा जो टाइप है वो है परपेचुअल। परपेचुअल के अंदर क्या होता है कि जैसे मान लीजिए अभी Tally 4.0 चल रहा है, लेटेस्ट वर्जन है, और आपने Tally का परपेचुअल लाइसेंस बाय किया है, तो होगा क्या कि जो परपेचुअल लाइसेंस के अंदर जो वर्जन आपने बाय किया, जैसे Tally 4.0 बाय किया है, ये वर्जन हमेशा आपके पास में चलेगा, यानी आपको ईयरली किसी भी तरह के चार्जेस नहीं देने पड़ेंगे। उस कैटेगरी का लाइसेंस है यानी Tally 4.0 है, ये हमेशा आपके पास में चलेगा। यहाँ पे मैं आपको अपडेट दे दूं, जैसे मान लीजिए आपने अभी Tally Software बाय किया, परपेचुअल लाइसेंस बाय किया, मैक्सिमम लोग परपेचुअल लाइसेंस ही लेते हैं। अब इसमें क्या होगा कि नेक्स्ट ईयर अगर आप रिन्यूअल करवाते हैं तो उस केस में जो लेटेस्ट जो वर्जन होंगे उनको चलाने के भी परमिशन आपको मिल जाएगी और कुछ अदर फीचर्स की परमिशन भी आपको मिलेगी। अब मान लेते हैं कि आपको लेटेस्ट वर्जन नहीं चाहिए, यानी अभी जो वर्जन है Tally 4.1 जो लेटेस्ट चल रहा है, इसके अंदर जितनी भी चीजें हैं वो आपकी रिक्वायरमेंट यानी आपके बिजनेस की रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर रही है, तो आपको रिन्यूअल करवाने की नीड नहीं है। उसी केस में अगर अपनो रेंटल लाइसेंस लेते हैं तो आपको मंथली या क्वार्टरली पेमेंट करना ही करना होगा और उसमें आपको कोई, अ, रिन्यूअल बोल के कोई एक्स्ट्रा पे नहीं करना पड़ेगा। इन जनरल एक क्वेश्चन निकल के आता है कि सर रेंटल ज्यादा बढ़िया होगा या परपेचुअल ज्यादा बढ़िया होगा। मैं पर्सनल रिकमेंड करूंगा परपेचुअल ज्यादा बढ़िया होगा। सर क्यों? तो इसका आंसर है परपेचुअल लाइसेंस के अंदर Tally Software आपको परमानेंट मिलता है और वो सॉफ्टवेयर हमेशा चलेगा, लाइफ टाइम चलेगा।
अगर आप अपडेट्स नहीं लेते हैं तब भी सॉफ्टवेयर चलेगा, और अगर आप अपडेट्स लेते हैं तब आपको पे करना पड़ेगा। रेंटल के केस में क्या हुआ कि जैसे मान लो आपने तीन महीने तक आपने Tally कंपनी को पेमेंट किया रेंटल का, तीन महीने बाद में आपने रेंटल पे नहीं किया तो अब आपके पास में किसी भी प्रकार का सॉफ्टवेयर का एक्सेस नहीं रहेगा। परपेचुअल के केस में एटलीस्ट वो वर्जन तो आपके पास में लाइफ टाइम रहेगा। तो लाइसेंसिंग का कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। अब इस लाइसेंसिंग में दो कैटेगरी है, एक है सिल्वर एक है गोल्ड। तो क्या समझ में आई बात कि जो सिल्वर लाइसेंस है वो दो कैटेगरी में है, रेंटल और परपेचुअल। जो गोल्ड लाइसेंस है वो भी दो कैटेगरी में है, रेंटल और परपेचुअल। इन जनरल दो ही कैटेगरी है, सिल्वर और गोल्ड। सिल्वर वर्जन जो आएगा Tally के अंदर वो आपको at a time one user access देगा। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि मान लीजिए आपके पास में थ्री सिस्टम है, इससे ज्यादा भी हो तब भी कोई इश्यू नहीं है। मान लेते हैं कि आपके पास में थ्री सिस्टम है। अब आप फर्स्ट सिस्टम पे आपने Tally का लाइसेंस एक्टिवेट किया तो आप उस सिस्टम के ऊपर काम कर सकते हैं। अब आप घर चले गए और दूसरे कंप्यूटर में भी अगर आप लाइसेंस एक्टिवेट करेंगे तो दूसरे कंप्यूटर पे भी लाइसेंस एक्टिवेट हो जाएगा और सेकंड कंप्यूटर पे भी आप काम कर पाएंगे। लेकिन इशू ये होगा, जैसे ही सेकंड कंप्यूटर के अंदर आप लाइसेंस एक्सेस करेंगे, फर्स्ट वाले सिस्टम के ऊपर लाइसेंस हट जाएगा। यानी मल्टीपल सिस्टम्स के ऊपर आप Tally का लाइसेंस चला सकते हैं, लेकिन एट ए टाइम एक ही सिस्टम में Tally का लाइसेंस चलेगा। अब यहाँ पे आप दिमाग लगा रहे होंगे कि भाई मैं काम करूंगा, एक सिस्टम के ऊपर Tally का लाइसेंस एक्टिवेट कर लूंगा, उसमें से इंटरनेट का तार निकाल दूंगा और दूसरे सिस्टम में Tally का लाइसेंस एक्टिवेट कर लूंगा और दोनों सिस्टम के ऊपर वर्किंग कर लूंगा। तो मैं बता दूं ऐसा पॉसिबल नहीं है। कुछ टाइम के बाद में, यानी कुछ हॉवर्स के बाद में ही फर्स्ट वाले सिस्टम में से लाइसेंस ऑटोमेटिक हट जाएगा। सर ऐसा क्यों होता है? वो ऐसा इसलिए होता है कि Tally को कंटिन्यू चलने के लिए थोड़ा सा इंटरनेट चाहिए। इंटरनेट वो यूज नहीं करेगा। आप इसे यूं समझ सकते हैं देसी भाषा में कि जिस सिस्टम में Tally Software चल रहा है या मल्टीपल सिस्टम आप बार-बार चेंज करते हैं, Tally का जो सॉफ्टवेयर है वो लाइसेंस ढूंढने के लिए हल्का सा सांस लेता है ऐसे, तो अगर उस वक्त उसे इंटरनेट नहीं मिला तो लाइसेंस बंद हो जाएगा, तो ये आपकी टेक्निक फेल हो जाएगी। एट ए टाइम एक में ही चलेगा। अब आते हैं दूसरे लाइसेंस के ऊपर जिसे हम बोलते हैं गोल्ड। ध्यान से समझिएगा, गोल्ड लाइसेंस के अंदर अनलिमिटेड एक्सेस है। अनलिमिटेड एक्सेस किस तरह से हुआ? इसमें क्या होता है कि जैसे मान लीजिए हमारे पास में ट्वेंटी कंप्यूटर्स है, फिफ्टी है, हंड्रेड है, कितने भी है, तो उनमें से एक सिस्टम को हम सर्वर बनाते हैं, यानी एक सिस्टम के अंदर Tally Software हम इंस्टॉल कर लेते हैं और उसके अंदर Tally का लाइसेंस एक्टिवेट कर देते हैं। अब उस सिस्टम से जो हमारा हब आ रहा है या जो हमारा स्विच आ रहा है, जो हमारी लाइन केबल है, हमारे सर्वर से लाइन केबल के थ्रू एक स्विच के अंदर हमारी केबल लग जाएगी। अब उस स्विच या हब से जितने भी कंप्यूटर हमारे कनेक्ट होंगे उन सभी कंप्यूटर्स के अंदर Tally का जो गोल्ड वर्जन है वो चल जाएगा। यानी आप अनलिमिटेड पीसी के अंदर Tally Software चला सकते हैं, लेकिन शर्त है वो सारे सिस्टम उस सर्वर से यानी उस हब से वाईफाई के थ्रू या लैन केबल के थ्रू कनेक्ट होना कंपलसरी है। अगर वो कनेक्ट नहीं है तो उनमें नहीं चलेगा। यहाँ पे आपका एक क्वेश्चन निकल के आता है कि सर सिचुएशन ये है कि सर मुझे टेन सिस्टम के अंदर Tally चलानी है, लेकिन मेरे फोर्थ सिस्टम है जो मेरी कैंपस के अंदर है, बाकी सिस्टम कोई मेरे घर पे है या किसी दूसरी लोकेशन के ऊपर है, उन सभी में मेरे को Tally एक्सेस करना है। तो देखो भाई, लैन के थ्रू तो पॉसिबल है नहीं, क्योंकि लैन के तो कुछ सीमित दायरे होते हैं, यानी वो सारे सिस्टम होते हैं वो लैन केबल से कनेक्ट होना कंपलसरी है। अब अगर आप ये चाह रहे हैं कि आप अलग-अलग लोकेशन के अंदर आपके टेन सिस्टम है वो आप Tally गोल्ड से कैसे चला सकते हैं, तो इसके अंदर क्या होता है कि आपको Tally यूजर मिलते हैं जो Tally क्लाउड से कनेक्ट हो जाते हैं, यानी आपको Tally गोल्ड वर्जन को क्लाउड से कनेक्ट करना है और जैसे क्लाउड से कनेक्ट हो जाएगा तो फिर आपको अलग-अलग यूजर चलाने के लिए लैन या वाईफाई की जरूरत नहीं होती है। आप इंडिया के किसी भी अलग-अलग लोकेशन के अंदर Tally Software को एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पे मैं एक जरूरी अपडेट दे दूं, क्लाउड के अंदर अगर आप अपने Tally Software को चलाते हैं तो गोल्ड के केस में आई थिंक टेन यूजर है और सिल्वर के केस में वन यूजर है, तो यानी आप इतने ही यूजर आप चला पाएंगे। अगर इससे ज्यादा यूजर अगर आपको चाहिए तो पर Tally यूजर आपको एक्स्ट्रा पे करना होगा। तो आई थिंक अब आपको Tally Software का जो सेगमेंट है वो समझ में आ गया होगा। अब क्वेश्चन आता है कि सर Tally Software बाय करना है तो किस तरह से कर सकते हैं। Tally Software हमेशा ऑफिशियल गेटवे से ही बाय करना चाहिए। तो अगर आप ऑनलाइन बाय करना चाहते हैं तो आप टैली सॉल्यूशन की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया है और स्क्रीन पे भी आपको Tally की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो आपको शो हो रही है, इसको विजिट करके आप Tally Software बाय कर सकते हैं। या फिर इस वेबसाइट के ऊपर जो Tally के जो रजिस्टर्ड पार्टनर्स होते हैं उनकी भी डिटेल आपको मिल जाएगी, तो आप फिजिकल विजिट करके भी Tally Software बाय कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको एक पर्सनल राय देना चाहूंगा, चाहे आप किसी भी तरह की कोई भी एक्टिविटी परफॉर्म करें, चाहे बिजनेस के अंदर, चाहे Tally लाइसेंस के अंदर, सॉफ्टवेयर के अंदर, हमेशा ऑफिशियल जो पार्टनर्स होते हैं इन्हीं के साथ में आपको डील करनी चाहिए। अब यहाँ पे मैं आपको छोटा सा अपडेट और दे दूं कि अगर आपको Tally Software डिटेल में सीखना है या जीएसटी रिटर्न फिलिंग में एक्सपर्ट होना है या जीएसटी accountant की आपको ट्रेनिंग चाहिए तो आप हमारा ऐप प्ले स्टोर से Academy Commerce डाउनलोड कर सकते हैं। हमारा जो ऐप है वो एंड्रॉयड, आईफोन और कंप्यूटर या लैपटॉप सब में बहुत अच्छे से चलता है। तो ये तो बात हो गई कंप्लीट बिजनेसमैन की। अब बात करते हैं students के पर्सपेक्टिव की कि भाई आप एक student है और आप Tally Software की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो किस तरह से पॉसिबल है। तो इसके लिए क्या होता है कि जब भी आप Tally के अंदर एनरोल होते हैं एज ए एजुकेशन, तो आपको एक जॉब पोर्टल दिया जाता है, टैली पोर्टल दिया जाता है। उसके अंदर आपको कुछ कूपन कोड्स दिए जाते हैं, उनका use करके एक लिमिटेड टाइम पीरियड तक आप Tally Software को एक्सेस कर सकते हैं कुछ नॉमिनल चार्ज देके।
या फिर आप अगर टैली कोर्स कर रहे हैं तो इनका एक इंटर्नशिप का प्रोजेक्ट होता है, आप टैली कंपनी का इंटर्नशिप प्रोजेक्ट भी ज्वाइन कर सकते हैं। उसके अंदर आपको लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए Tally Software दिया जाता है, कंप्लीटली ओरिजिनल 100% सॉफ्टवेयर दिया जाता है, जिसके अंदर आप अपने टैक्सेशन की और आप अपने जीएसटी की कंप्लीट प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो अगर आपको इंटर्नशिप प्रोजेक्ट ज्वाइन करना है या कंप्लीट अगर आपको कोर्स करना है तो आप हमारे जो एप्लीकेशन है उसको भी विजिट कर सकते हैं।